नमस्कार, MP News पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं निधि और बात करेंगे मध्य प्रदेश में हो रही हलचलों की। तो Kamalnath सरकार की नई शराब नीति को लेकर पूरे प्रदेश में बवाल मचा हुआ है। इस नीति को लेकर अब पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और मुख्यमंत्री Kamalnath अब आमने सामने नजर आ रहे हैं और पत्रों के माध्यम से एक अलग ही तरह का युद्ध देखने को मिल रहा है दोनों के बीच। इसी को लेकर चर्चा करेंगे हमारे संवाददाता संदीप से। संदीप, बताइए क्या कुछ जानकारी है?
आ, बिल्कुल देखिए निधि की जाहिर सी बात है कि शराब पीने के बाद जाहिर सी बात है आपने सुना होगा कि दो पक्षों के बीच में आमने सामने लड़ाई तो होती है, लेकिन यहाँ पर शराब नीति की बात करें तो दिग्गज नेताओं के बीच में अब जो है वॉर सा छिड़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर बात करें मध्य प्रदेश की सियासत की तो यहाँ पर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और Kamalnath दोनों के बीच में पत्रों के जरिए एक भिड़ंत देखी जा रही है। और यहाँ पर अगर देखें तो लेटर पॉलिटिक्स है नई शराब नीति को लेकर, वो आ, सूबे की सियासत में पूरी तरीके से गर्माती हुई नजर आ रही है। कल अगर देखें तो जिस तरीके से मध्य प्रदेश में आ, अगर बात करें ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में दस और पाँच किलोमीटर के दायरे में जो है दस और पाँच किलोमीटर की जो परिधि है उसके अंतर्गत शराब की उप दुकानें खोलने को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Kamalnath सरकार के खिलाफ जमकर हमला बोला था और उन्होंने खुद सीएम Kamalnath को जो है पत्र लिखा था। लेकिन वही आ, शाम होते होते तक सीएम Kamalnath ने भी आ, जो है जवाब में आ, एक पत्र लिख दिया और इसके जरिए पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और पूर्व की भाजपा सरकार पर जमकर निशाने साधे। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर लेटर पॉलिटिक्स पूरी तरीके से सातवें आसमान पर नजर आ रही है। और कल शाम को जो सीएम Kamalnath ने पत्र लिखा था उसमें उन्होंने जिक्र किया था, उन्होंने अगर बात करें तो आ, पुराने जो कुछ डाटा है वो शिवराज सिंह चौहान के सामने पेश किए, तो उन्होंने बात कही थी कि दो हज़ार तीन और चार में बाईस सौ इक्कीस दुकानें थी, वो दो हज़ार और दस और ग्यारह में बढ़कर बाईस सौ सत्तर शराब की दुकानें हो गई। विदेशी मदिरा की बात करें तो उन्होंने बताया कि दो हज़ार तीन और चार में पाँच सौ इक्यासी यानी कि फाइव एट वन जो है विदेशी मदिरा की दुकान थी, जो बढ़कर दो हज़ार दस और ग्यारह में नौ सौ सोलह पहुंच गई इसका आंकड़ा। तो उन्होंने साफ तौर पर यहाँ पर दिया है कि कांग्रेस राज्य में पहले सत्ताईस सौ बानवे पूरे मध्य प्रदेश में शराब की दुकानें थी, जो बीजेपी की सरकार में बढ़कर तीन हज़ार छह सौ तिरासी शराब की दुकान हो गई। तो कुल मिलाकर यहाँ पर उन्होंने शिवराज सिंह चौहान पर एक बड़ा निशाना साधा और ये भी स्पष्ट कर दिया कि शिवराज सिंह चौहान ने जो लेटर लिखा था वो तथ्य तथ्यहीन था और उन्होंने झूठे आरोप लगाए थे। उनके शासनकाल में करीब 2500-2600 शराब की दुकान बढ़ी है। अगर बात करें तो यहाँ पर अगर देखें तो शिवराज सिंह चौहान और Kamalnath पूरी तरीके से नई शराब नीति को लेकर जो है आमने सामने हो गए हैं। और शिवराज सिंह चौहान को उन्होंने अपने पत्रों के जरिए मुख्यमंत्री Kamalnath ने ये बात कही है कि मध्य प्रदेश में एक भी शराब की दुकान नहीं बढ़ेंगी, बल्कि शराब की उप उप दुकानें खोली जाएंगी। जो मेन शराब है उसकी उपशाखाएं खोली जाएंगी, शराब की दुकानें नहीं बढ़ाई जाएंगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर बात करें तो ये जो लॉजिक है, सीएम Kamalnath ने कहा कि एक तरफ की शराब की उप दुकानें खोली जाएंगी और शराब की दुकानें नहीं, तो ये जो है बातें जो है समझ में नहीं आ रही है, ना ही किसी को समझ में आ रही है। हालांकि Kamalnath सरकार का अपना एक तथ्य है, मुख्यमंत्री Kamalnath ने कहा है कि मध्य प्रदेश में अवैध शराब को रोकने के लिए, अवैध शराब की बिक्री के लिए जो शराब माफिया है उन पर नकेल कसने के लिए जो है उप दुकानें खोलने का जो है प्रावधान लाया गया है, नई नीति लाई गई है। उसी को लेकर तो फिलहाल अगर आज की बात करें तो शिवराज सिंह चौहान ने Kamalnath के पत्र पर एक और तपाक से एक और पत्र लिख दिया। उन्होंने भी कहा है कि मुख्यमंत्री Kamalnath ने जो आ, आ, मेरे खत का जवाब दिया वो उसके लिए धन्यवाद, लेकिन जो जवाब दिया है वो उनके गले नहीं उतर रहा है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि एक तरफ मुख्यमंत्री Kamalnath कह रहे हैं कि मध्य प्रदेश में नई शराब की दुकानें नहीं खुलेंगी, लेकिन जो उप दुकानें खुली है खुली है उसमें क्या गन्ने का जूस, पनीर या दूध बेचा जाएगा? बेची तो शराब ही जाए शराब ही जाएगी ना। तो कुल मिलाकर यहाँ पर मुख्यमंत्री Kamalnath पर शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि ये जो तर्क है वो पूरी तरीके से कुतर्क नजर आ रहे हैं और मध्य प्रदेश को जो है मदिरा प्रदेश, मध्य मध्य प्रदेश बनाने की कोशिश की जा रही है। और ये अगर कहें तो अब शिवराज सिंह चौहान ने एक और बड़ी बात कही है कि यहाँ पर अगर इस तरीके की उपशराब दुकानें खोलने की बात कर रही है तो क्यों ना होम डिलीवरी ही कर दी जाए शराब की। तो यहाँ पर कुल मिलाकर अगर देखें तो पूरी तरीके से शराब को लेकर निधि मुख्यमंत्री Kamalnath और शिवराज सिंह चौहान आमने सामने हो रहे हो गए हैं और पत्रों के जरिए दोनों के बीच में लड़ाई जारी है।
तो पत्रों के जरिए जंग लड़ी जा रही है, आंकड़े पेश किए जा रहे हैं, सफाइयां दी जा रही है, लेकिन संदीप जी अगर हम देखें किसी एक नए एंगल से इसे देखने की कोशिश करें तो शराब नीति जो नई लाई गई है उसके तहत नई दुकानें तो खुलेंगी ही, इससे शराब की बिक्री तो बढ़ेगी ही, तो अब इस नीति को लेकर सही माने या गलत माने ये कुछ भी साफ नहीं हो पा रहा है। आपका क्या कुछ कहना है इसे?
देखिए निधि, पहली बात तो ये है कि शराब एक ऐसा विषय है जिसको लेकर हर दल जो है शराबबंदी की मांग करता है जब वो विपक्ष की भूमिका में रहता है, लेकिन सत्ता में जाते ही उसके तेवर बदल जाते हैं और कांग्रेस ने भी विपक्ष की भूमिका में लगातार शराबबंदी की पैरवी की थी। लेकिन ये शराब एक ऐसी दवाई है निधि जो कि प्रदेश को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देती है। तो जब भी शराबबंदी की बात आती है तो मत, अगर बात करें तो किसी भी प्रदेश में जो आबकारी विभाग जो होते हैं, जो प्रशासनिक अफसर होते हैं और जो रेवेन्यू अधिकारी होते हैं, खासतौर पर जो रेवेन्यू अधिकारी होते हैं, उनके माथे पर एक चिंता की लकीर छा जाती है जब शराबबंदी की बात होती है, क्योंकि शराब से ही जो है सबसे ज़्यादा रेवेन्यू सरकार को मिलता है और ख़ास तौर पर ऐसे समय पर जबकि जीएसटी लगा हो, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश का खजाना जो है आर्थिक संकट से जूझ रहा है और आपातकाल की स्थिति हम कह सकते हैं सरकारी खजाने में है। फिलहाल ऐसे खजाने को संकट से उबारने के लिए मुख्यमंत्री Kamalnath के सामने कई बड़ी चुनौतियाँ हैं। वो पर्यटन के क्षेत्र में रोजगार के अवसर बढ़ाकर या उद्योग स्थापित करने के साथ साथ रेवेन्यू बढ़ाना चाहते हैं सरकार का और आर्थिक संकट से सरकार के खजाने को जो है उबारना चाहते हैं। लेकिन शराब जो है सबसे बड़ा जरिया है रेवेन्यू लाने का और खजाना भरने का। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर बात करें तो लगातार सत्ता में आने के बाद से कांग्रेस सरकार ने शराब को लेकर खास तौर पर ध्यान दिया है। एक और इससे पहले मैं बता देना चाहता हूँ कि इससे पहले भी एक प्रावधान आया था कि Kamalnath सरकार जो बड़े शहर हैं जैसे इंदौर हुआ, भोपाल हुआ, जबलपुर हुआ, gwalior हुआ, ऐसे बड़े शहरों को चिन्हित करेगी और वहाँ पर 12 बजे के बाद भी जो है होटल और रेस्टोरेंट में जो है शराब बिक्री की परमिशन दे दी जाएगी। ऐसी भी बातें सामने आई है। इस पर भी अभी अधिकारियों का अध्ययन चल रहा है। लेकिन अगर बात करें नई शराब नीति को तो जो उपशराब की दुकान है तो जाहिर सी बात है कि आ, आ, अगर उपशराब की दुकानें खुलेंगी पाँच पाँच किलोमीटर दस दस किलोमीटर के दायरे में अगर शराब की दुकानें खुलेंगी तो जाहिर सी बात है इससे शराबखोरी भी बढ़ेगी और जो है आ, आ, लोगों को शराब मिलना आसान हो जाएगा।
जी बिल्कुल,
कभी कभी ये होता है निधि कि हम रह रहे हैं, आ, आ, अगर कोई व्यक्ति शराब का सेवन करता है, वो रह रहा है और उसके घर से करीब दस बीस किलोमीटर दूर या पंद्रह किलोमीटर दूर शराब की दुकान होती है, तो एक अगर उसकी इच्छा होती है तो वो एक बार छोड़ देता है कि चलो यार बहुत दूर है, आ, बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि आसानी से उपलब्ध नहीं है।
लेकिन जब पाँच पाँच किलोमीटर के दायरे में अगर शराब की दुकानें खुलने लगेगी तो वहाँ पर लोगों को ना सिर्फ शराबखोरी बढ़ेगी बल्कि उस दायरे में से जो है कई ऐसी जगह भी होंगी जहाँ से महिलाओं का गुजरना होगा, लड़कियों का गुजरना होगा, तो वहाँ पर इस तरह की जो है शराब की वजह से जो है वारदातें भी बढ़ने की गुंजाइशें रहेंगी।
बिल्कुल।
तो फिलहाल मुझे ये लगता है व्यक्तिगत तौर पर कि Kamalnath सरकार को इस जो है फैसले पर जो है मंथन करना चाहिए। लेकिन Kamalnath सरकार का भी एक अपना तर्क है, वो बार-बार ये कह रही है कि शराब माफियाओं को जो है रोकने के लिए और अवैध शराब की बिक्री को रोकने के लिए जो है नई नीति लाई गई। लेकिन यहाँ पर जो है वार पलटवार पूरी तरीके से देखा जा रहा है। बीजेपी कांग्रेस जहाँ आमने सामने नजर आ रही है, मंत्रियों के बयानों की बौछारें लगातार जारी है, वहीं मुख्यमंत्री Kamalnath और पूर्व सीएम शिवराज के बीच में लेटर पॉलिटिक्स सातवें आसमान पर नजर आ रही है। दोनों के बीच में सिलसिलेवार तरीके से निधि एक के बाद एक पत्राचार हो रहा है और दोनों के बीच में पत्रों के जरिए न सिर्फ एक दूसरों पर आरोप मढ़े जा रहे हैं, बल्कि यहाँ पर एक तरफ अगर बात करें तो Kamalnath सरकार अपनी नई शराब नीति को लेकर जो है अड़िग नजर आ रही है। वहीं दूसरी तरफ अगर शिवराज सिंह चौहान की बात करें तो वो अब आंदोलन की चेतावनी देने लगे हैं। अब देखना होगा क्योंकि ये मामला जो है निधि इतनी आसानी से जो है शांत होने वाला नहीं है। ये मामला क्योंकि शिवराज सिंह चौहान जब भी अगर कोई मुद्दा होता है तो उसे बड़े पैमाने पर ले जाने की कोशिश करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि नई शराब नीति को लेकर भी शिवराज सिंह चौहान पूरी तरीके से आर पार के मूड में नजर आ रहे हैं। और अगर यहाँ पर Kamalnath सरकार ने बदलाव नहीं किया इस शराब नीति में तो बीजेपी जरूर जाहिर सी बात है कि पूरे प्रदेश भर में इसके खिलाफ आंदोलन छेड़ सकती है।
जी बिल्कुल, तो नई शराब नीति को लेकर Kamalnath सरकार साफ तौर पर सफाई दे रही है कि इससे रेवेन्यू बढ़ेगा, शराब माफियाओं पर नकेल कसी जा सकेगी और अवैध शराब बिक्री पर रोक लगाई जा सकेगी। वहीं बीजेपी के सीधे सीधे आरोप है कि जब शराब की उप दुकानें बढ़ेंगी तो शराब की बिक्री भी बढ़ेगी और आपराधिक गतिविधियों में भी इजाफा होगा। अब पत्रों के माध्यम से जो युद्ध चल रहा है उसका क्या परिणाम होता है ये देखना भी लाजमी होगा। फिलहाल संदीप जी, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। MP News पर खबरें लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।